नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट tejas M K one A को लेके। जैसे कि अभी tejas M K one A के लिए फॉर्मल ऑर्डर को प्लेस किया जा चुका है और दो हज़ार तेईस के आसपास tejas M K one A की पहली यूनिट बनने वाली है। और अभी एच ए एल की तरफ से तेजस की जो एफ ओ सी वेरिएंट्स है उसमें से एक में tejas M K one A में इस्तेमाल होने वाले सिस्टम्स को इंटीग्रेट करके टेस्ट करने का फैसला किया गया है। इसी बीच आपको पता होगा कि tejas M K one A में जो मेजर चेंजेस होने वाली है उसमें से एक तो ए एस I radar होने वाला और एक सेल्फ प्रोटेक्शन jammer होने वाला है। रडार की बात करें तो इसके जो इनिशियल वर्जन होने वाले, यानी कि पहले का जो बीस tejas M K one A को बनाया जाएगा उसमें एल्टा की two zero five two A S I radar का इस्तेमाल किया जाएगा और बाकी बचे मॉडल में उत्तम ए एस I radar का इस्तेमाल किया जाएगा और इन दोनों की रेंज ऑलमोस्ट दो सौ किलोमीटर के आसपास होने वाली है। और जो सेल्फ प्रोटेक्शन jammer होने वाला है वो एक इंडिजिनस सिस्टम होने वाला है और अभी डी आर ई यानी कि डिफेंस एवियोनिक्स रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक सेल्फ प्रोटेक्शन jammer को डेवलप किया गया है और इसकी अभी आठ प्रोटोटाइप को भी बनाया जा चुका है, लेकिन ये थोड़ा हैवी है जिस वजह से इसको सिर्फ अभी S U thirty M K में टेस्ट किया जा रहा है। इसके बारे में सबसे पहले एरो इंडिया शो के दौरान बताया गया था, लेकिन अभी बताया जा रहा है कि tejas M K one A में इस्तेमाल करने के लिए डी आर ई की तरफ से एक नई सेल्फ प्रोटेक्शन jammer को डेवलप किया जा रहा है जो कि साइज में थोड़ा छोटा होने वाला है और इसकी जो ओवरऑल लेंथ होने वाला है वो सुखोई के लिए बनाए गए जैमर के मुकाबले लगभग एक हज़ार एम एम के आसपास छोटा होने वाला है और साथ ही इसका वजन भी पचास के जी के आसपास कम होने वाला है। अब एट ट्रिपल टू jammer को भी tejas M K one A में इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन इसको विंग की पायलॉन में फिट करना पड़ेगा, जिस वजह से तेजस की वेपन कैरिंग कैपेसिटी पर थोड़ा बहुत असर पड़ेगा, यानी कि जहां पर हम लगभग चार से छह मिसाइल को कैरी कर सकते हैं वहां पर एक मिसाइल को कम कैरी करेंगे। दूसरी तरफ डी आर ई की तरफ से अभी जिस सेल्फ प्रोटेक्शन jammer को बनाया जा रहा है इसको एयरक्राफ्ट की बेली सेक्शन में माउंट किया जा सकेगा, जिससे हमें मेजर वेपन स्टेशन को सेक्रीफाई करना नहीं पड़ेगा। इसके अलावा अभी इसकी जो बिगर वेरिएंट है इसको अभी जल्दी से ही क्लियरेंस भी मिलने वाली है और आगे चल के S U thirty M K में इसको इस्तेमाल करना शुरू किया जाने वाला है। अगला अपडेट रॉकेट फोर्स को लेके। कल एक इंटरव्यू के दौरान हमारे chief of defence staff general Bipin Rawat ji के द्वारा एक स्टेटमेंट को दिया गया था कि भारत की तरफ से अभी एक रॉकेट फोर्स को तैयार करने का फैसला किया गया है और उनकी बातों से ऐसा लग रहा था कि वो मेनली china और pakistan स्पेसिफिक रोल के लिए इसको तैयार करने की बात कर रहे हैं। इस दौरान pakistan की बात करते उन्होंने बताया था कि pakistan हमेशा से ही भारत के खिलाफ प्रॉक्सी वर्क को करता आ रहा है, जबकि china की बात करें तो china के साथ हमारे पहले जैसे रिलेशन थे उसमें अभी काफ़ी बदलाव आ चुके हैं और अभी china काफ़ी एग्रेसिव हो चुका है और नॉर्दर्न बॉर्डर को सुरक्षित रखने के लिए हमको पहले तो इंटीग्रेटेड कमांड की ज़रूरत पड़ने वाली है और साथ ही हमें एक रॉकेट फोर्स की भी ज़रूरत पड़ने वाली है जो कि हमारे रिसोर्सेज को बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट करने का काम करने वाला है। और इनिशियली हमारे वेस्टर्न और नॉर्दर्न बॉर्डर में अभी दो इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड की ज़रूरत पड़ने वाली है। अब ये जो रॉकेट फोर्स होने वाली है और उसकी बात चल रही है, ये दरअसल किस कैटेगरी का फोर्स होने वाला है ये अभी तक क्लियर नहीं हो रहा है। मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि भारत अभी पिनाका रॉकेट जैसे एक बहुत ही बड़ी रॉकेट फोर्स को तैयार करने वाला है जिसमें पिनाका कैटेगरी के रॉकेट मौजूद होने वाले हैं। लेकिन आमतौर पर ग्लोबली आप किसी भी कंट्री को देख लीजिए, चाहे वो रशिया हो जाए, यू एस हो जाए या फ्रांस हो जाए या फिर china भी हो जाए, इन सभी के पास अपनी रॉकेट फोर्स मौजूद है। हालांकि इसकी स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत अंतर रहेगा और स्पेशली china के स्ट्रक्चर में थोड़ा अंतर है, लेकिन बाकी सभी देश की रॉकेट फोर्सेस में उनकी न्यूक्लियर मिसाइल आ जाता है। अब सेम कैटेगरी के अंदर भारत के पास अपनी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड है जो कि हमारी सभी न्यूक्लियर मिसाइल को हैंडल करती है, लेकिन china की सिस्टम यहाँ से थोड़े अलग हैं और china की रॉकेट फोर्स के अंदर कन्वेंशनल मिसाइल भी शामिल होते हैं। लेकिन अभी अगर भारत की रॉकेट फोर्स की बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर क्या होने वाला है ये अभी तक क्लैरिफाई नहीं किया गया। I mean obviously chief of defence staff को इसके बारे में पता होगा कि इसकी स्ट्रक्चर कैसी होगी, लेकिन पब्लिक को इसके बारे में अभी तक कोई भी आइडिया नहीं दिया गया है। अगला अपडेट लाइट टैंक को लेकर। पिछले साल china के साथ हुई फेसअप के बाद जब china की तरफ से लद्दाख में अपनी टाइप फिफ्टीन टैंक को डिप्लॉय किया गया था, उसके बाद भारत को लद्दाख में ऑपरेट करने के लिए लाइट टैंक की ज़रूरत महसूस होने लगा था और उसके बाद भारत की तरफ से इमरजेंसी बेसिस पर रशिया से sprut light tank को खरीदने का फैसला किया गया था और इमरजेंसी बेसिस पर भारत रशिया से लगभग चौबीस टैंक को खरीदने के लिए बातचीत कर रहा था। स्प्रुट टैंक की बात करें तो इसका जो वजन है वो लगभग अठारह टन के आसपास है, लेकिन इसमें एक सौ पच्चीस एम एम की मेन गन का इस्तेमाल किया गया है। साथ ही इसमें मॉडर्न फायर कंट्रोल सिस्टम भी दिया गया है जो कि बेहतरीन एक्यूरेसी देने वाली है। इसको नॉर्मली रशिया की तरफ से एक टैंक डिस्ट्रॉयर कहा जाता है। और भारत की बात करें तो भारत इसको china के साथ हेड ऑन एंगेज होने के लिए इस्तेमाल नहीं करेगा, बल्कि इसको हमारे एग्जिस्टिंग टैंक के साथ मिलाकर इस्तेमाल करने का फैसला किया गया है, ताकि जो हेड ऑन एंगेजमेंट होगा उसमें china की तरफ से फायर किए जाने वाले राउंड को टी नाइन्टी और टी सेवेंटी टू फेस करने वाले, जबकि सेम टाइम पर स्प्रूट टैंक अपनी बेहतरीन मोबिलिटी और लाइट वेट का फायदा उठाकर उन पर अब्यूज कर सकता है और एक डिसेंट फायर सपोर्ट को भी प्रोवाइड कर सकता है। अभी बताया गया कि रशिया की तरफ से स्प्रूट टैंक की फाइनल ट्रायल को किया जा रहा था और इस ट्रायल के दौरान भारत में इस बेस शामिल है और रशिया की तरफ से अभी स्प्रूट टैंक को भारत की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से टेस्ट किया जा रहा है ताकि भारत आगे चल के इसको खरीद सके, क्योंकि अगर ये इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट फिट नहीं होगा तो भारत इसको खरीदने का कोई मतलब नहीं बनता है। इसी वजह से पिछले साल जब हमारे डिफेंस मिनिस्टर रशिया के विजिट पर गए हुए थे तब भारत की तरफ से इस टैंक को खरीदने के प्रपोजल रशिया को वहां पे दिया गया था और रशिया की तरफ से इस टैंक की ट्रायल के दौरान इंडियन ट्रायल टीम को वहां पे मौजूद रखने का फैसला किया गया था।
अगला अपडेट इसरो की तरफ से। आप सबको पता होगा कि इसरो अभी दो हज़ार बाईस तक गगनयान मिशन को लॉन्च करने वाला है, लेकिन पेंडेमिक की वजह से जो ओरिजिनल टाइमलाइन था वो यहाँ पर थोड़ा डिले हो गया है और इसरो अभी अपने रेगुलर शेड्यूल के मुताबिक लगभग एक साल पीछे चल रहा है। इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर इसरो कम से कम बारह से पंद्रह लॉन्चेस को करने वाली थी, लेकिन अभी तक उसका आधा भी कंप्लीट नहीं हुआ है। लेकिन गगनयान मिशन को अभी टाइम पर ही शुरू करने की कोशिश किया जा रहा है। इस पर बात करते हुए हमारे यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह जी ने बताया कि गगनयान मिशन में अभी ज़्यादा डिले नहीं होने वाला है और हो सकता है इसको दो हज़ार बाईस की एंड तक या दो हज़ार तेईस की शुरुआत में ही लॉन्च किया जाएगा। इस मिशन के दौरान हमारे एस्ट्रोनॉट को स्पेस में जाने के साथ साथ वहां पर चार बायोलॉजिकल और दो फिजिकल साइंस एक्सपेरिमेंट या माइक्रोग्रेविटी एक्सपेरिमेंट को करने वाले हैं और इस मिशन में अभी हमारे चार एकेडमिक इंस्टीट्यूशन भी शामिल होने वाले हैं। और इसके अलावा इसरो अभी स्पेस सेक्टर में एम एस एम ई और प्राइवेट सेक्टर प्लेयर को भी शामिल करना चाहता है। इसरो की तरफ से अभी अलग अलग देशों को भी इस मिशन में शामिल करने का फैसला किया गया है और इसमें मेनली इसरो की तरफ से न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और पैसिफिक ओशन में मौजूद आइलैंड नेशन को अपने साथ शामिल करने का ऑफर दिया जा रहा है। अगला अपडेट china की तरफ से। आप सब जानते हैं कि भारत और china के बीच पिछले एक डेढ़ सालों से लद्दाख में फेसअप चल रहा है और दोनों ही तरफ से लद्दाख में काफ़ी हैवी डिप्लॉयमेंट करके रखा गया है। हालांकि अभी ये थोड़ा तनाव कम हुआ है, लेकिन इसी बीच एक खबर सामने आई जिसमें ये बताया जा रहा है कि china की तरफ से अभी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में नज़र रखने के लिए एक नई एयरक्राफ्ट को डिप्लॉय किया जा रहा है। ये एयरक्राफ्ट china की वाई एट ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट का एक मॉडिफाइड वेरिएंट है और मेनली china अपनी वाई एट ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को अपनी कई मेजर प्लेटफॉर्म जैसे कि K J five hundred AWACS, anti submarine warfare aircraft, electronic warfare aircraft और रिकॉन एयरक्राफ्ट के तौर पर इस्तेमाल करता है और इन सब के लिए China same Y eight transport aircraft को बेस एयरक्राफ्ट के तौर पर इस्तेमाल करता है। अब इसकी एक मॉडिफाइड वेरिएंट को यानी कि वाई नाइन एयरक्राफ्ट को china की तरफ से तिब्बत रीजन में डिप्लॉय करने का फैसला किया गया है, जहां से ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में नजर रखने वाला है। और china की सी सी टी वी की तरफ से पब्लिश की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक ये एयरक्राफ्ट लगातार दस हज़ार किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है और लगभग चालीस घंटे तक उड़ान भर सकता है। इसको अभी पीपल लिबरेशन आर्मी की एयरफोर्स के एविएशन रेजिमेंट में शामिल किया गया है और इसको आप लॉकहीड मार्टिन की C one three zero aircraft के साथ कंपेयर कर सकते हैं, जिसको भारत ऑपरेट करता है। china की तरफ से इस एयरक्राफ्ट को सबसे पहले दो हज़ार पाँच के आसपास डिस्प्ले किया गया था। फिर इसकी टेस्टिंग के दौरान कुछ दिक्कतें सामने आ गए थे, जिस वजह से इसकी जो फ्लाइट था वो दो हज़ार छह से दो हज़ार आठ तक डिले हो गया था। फिर दो हज़ार नौ के आसपास इसकी पहली प्रोडक्शन यूनिट को तैयार किया गया था। ये एक मीडियम लिफ्ट कैटेगरी का एयरक्राफ्ट है जो कि लगभग पच्चीस टन के आसपास की कार्गो को ले जा सकता है।
इसके अलावा इसको स्पेशल ऑपरेशन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें ये लगभग एक सौ बत्तीस कमांडो को एयरड्रॉप कर सकता है। और china की तरफ से भी लद्दाख में इंडियन आर्मी की स्ट्रॉन्ग पोजीशन को न्यूट्रलाइज करने के लिए या फिर आर्टिलरी पोजीशन को काउंटर करने के लिए वहां पर अपनी स्पेशल फोर्सेस यूनिट को एयरड्रॉप करने की प्लानिंग किया जा रहा है। तो शायद इसी वजह से china की तरफ से भी पहले से ही सेम एयरक्राफ्ट के इस रीजन में डिप्लॉय किया जा रहा है। और हाल ही में रशिया में चलने वाली वॉर गेम्स के दौरान भी china की वाई नाइन एयरक्राफ्ट काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दे चुकी है। तो ये एयरक्राफ्ट आगे चल के हमारे लिए काफ़ी चैलेंजेस को क्रिएट कर सकता है। इसके अलावा सी सी टी वी की रिपोर्ट के मुताबिक china अभी रेगुलर बेसिस पर तिब्बत रीजन में यानी कि सी लेवल से लगभग चार हज़ार सात सौ मीटर की ऊंचाई में मॉक एक्सरसाइज को भी कर रही है, जिसमें china भारत की तरफ से फायर किए जाने वाले किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल या क्रूज मिसाइल को इंटरसेप्ट करने की ड्रिल्स को कंडक्ट कर रहा है और इसमें भारत की तरफ से किए जाने वाले एयर अटैक्स को भी इंटरसेप्ट करने के लिए मॉक एक्सरसाइज को किया जा रहा है। और इसमें china अपनी H Q sixteen air defence system को डिप्लॉय कर रहा है। पर अगर मिसाइल को इवेट करने की बात करें तो इसके लिए china की तरफ से Radiation Decoy का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि भारत की तरफ से फायर किए गए मिसाइल को नाकाम कर सकता है। और अगर किसी तरीके से भारत के मिसाइल उनसे डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं और अपनी पाथ को फॉलो करते रहते हैं तो सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस के तौर पर china की तरफ से शॉर्ट रेंज की मिसाइल डिफेंस सिस्टम का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।